नमस्कार जी, मैं मंजू। दिसंबर की आज 28 तारीख है और मैं इसलिए डेट बता रही हूँ कि ये आज ही की डेट का ये वीडियो है और अभी मैंने खूब सारे काम किए हैं तो दोनों चैनल पे आज मैं वीडियो डालूँगी। तो अगर आपके Garden me taiyar paudh है, जैसे ये मैं खूब सारी पौध लगाना पसंद करती हूँ और आपके सामने ही लगाई है और हर बारी कुछ गमले छूट जाते हैं बताना और कुछ जो मैं लगा देती हूँ। तो अगर ये पूरी तैयार इस तरह से फूल देने लायक हो गई है और आप टाइम से इसे transplant नहीं कर पाए हैं तो इस पौध का आपने क्या करना है, अभी इस पे क्या काम करना है जो ज़रूरी काम है। तो चूँकि मेरे Garden में ये गेंदा वगैरह बरसात के टाइम से ये खिलते आ रहे हैं तो इस तरह के मैंने ये अब निकाल दिए हैं। ये कहा मैं एक्स्ट्रा बता रही हूँ जो मैं टाइटल दे रही हूँ। तो इनको मैंने सब खाली करना है और ये बीज चुन के रख देना है ट्रे में। और ये मैंने नई पौध और तैयार कर ली है। तो आप जो ड्वार्फ वैरायटी वाले गेंदा होते हैं तो वो डेढ़ महीने में, डेढ़ पौने दो महीने में फूल देना स्टार्ट कर देते हैं। तो उसको आप अभी डालना चाहते हैं तो अभी डाल सकते हैं आप उन्हें। तो ये सब भी कई तरह के पौध मेरे Garden में जो तैयार है। तो अपनी सुविधा अनुसार जो आप जैसे जैसे टाइम मिलता है तो आप इन्हें transplant करते जाइए। और जो ज़रूरी काम मैंने बोला कि क्या करना है, transplant करना, वो तो ज़रूरी काम है ही सुविधा अनुसार। और अगर जब हम ये पौध तैयार करते हैं तो हम इन्हें बहुत तेज़ धूप से बचाते हैं। तो हम सोचते हैं कि जितनी छाया में रहेगी तो ये ज़्यादा अच्छे से ग्रोथ होगी और हल्की फुल्की जैसे धूप भी मिलनी चाहिए। तो अब आपने क्या करना है कि इसे पूरा दिन की धूप में रख देना है। तो कल मैंने बहुत मेहनत की है, आधा दिन मैंने लगाया है और ब्रेकफास्ट भी नहीं किया था और दो बजे तक, दस बजे से लेके दो बजे तक काम करती रही हूँ। तो ये वाले सारे पोट्स मैंने हटा के निकाल के ये सारे जैसे तीन चार घंटे की धूप में थे, दीवार के साथ थे, तो ये सारे मैंने पूरा दिन की धूप में इन्हें मैंने रख दिया है। और इन्हीं में से निकाल निकाल के मैं पौ-, जो पौधे transplant करती जाऊंगी और इन्हीं में फूल भी आते रहेंगे। अब ये देखिए वर्वीना का पूरी बर्ड्स आ गई हैं और कुछ एक पौधे अभी transplant किए हैं और ये सारा भरा पड़ा गमला और ये फूल भी आना शुरू हो गए हैं, तो इसमें भी खिलते रहेंगे। और ऐसे ही ये जो एनुअल क्रिसेंथेमम, इसमें बर्ड्स आना स्टार्ट हो गई हैं और बर्ड्स के साथ भी इन्हें transplant आप कर सकते हैं। इसी तरह से ये जेवरीना होली होप के पौधे भी मैं ये पूरे दिन की धूप में ये बाहर की तरफ रख दिए हैं। जैसे बड़े-बड़े पौधों के आगे थे, ये बड़े पौधों की छाया मिल रही थी, तो अब पौधों के बाहर की साइड मैंने ये रख दिए हैं इस तरह से। अब जब जैसे कोई गमला मिलेगा तो वो वो पौधा मैं transplant करती रहूँगी। वैसे तो मेरे Garden में बहुत लंबे टाइम से इनके फूल भी खिलते आ रहे हैं, जो अपने आप ही पौधे तैयार हुए थे। इसी तरह से ये क्लार्किया के भी सारे प्लांट्स मैंने ये बाहर की तरफ रख दिए हैं और जब भी टाइम मिलेगा तो इन्हें transplant करती रहूँगी। तो ये मत सोचिए कि दिसंबर भी बीत गया तो हम कब transplant करते, बस आप कर दीजिए और फूल जो गर्मियों से पहले इनमें ज़रूर आएंगे। और ये जो पौध देख रहे हैं कैंडी टफ की, इसको भी मैंने बाहर कर दिया और कुछ एक पौधे इनके transplant कर दिए हैं। तो आज मैंने जो ज़रूरी काम, चलो मैं ज़रूरी काम वाला टाइटल ही दे दूँगी ऐसे कि यह है। तो ये मैंने जो हविस्कस तैयार किया था, ये देख रहे हैं। तो मेरे हस्बैंड ये इसकी कोई पाँच छः कटिंग्स लेके आए थे, तो उन्होंने किसी ने दिया था कि बिग साइज़ फ्लावर आता है, तो बर्ड्स आई हुई इसमें, घने घने पौधों के साथ रखा था, तो इतने कीड़े इसमें लग गए थे। तो आज मैंने इसमें खूब सोपी वाटर का इस्तेमाल किया है। ये अभी भी आपको ये दिख रहे होंगे, ये इस तरह से दिख रहे होंगे, ये ये लगे दिख रहे होंगे। तो मैं दो चार दिन लगातार दूंगी। ये पूरा भरा हुआ था, तो मैंने सोचा ये खिलने नहीं देंगे और ये पूरी कलियां आ रही हैं। तो ये एक पौधा जो मेरा तैयार हुआ है, बरसात के टाइम मैंने ये किया था और अभी फूल आना इनमें स्टार्ट हो गए। तो देखते हैं कैसा फूल आता है। तो ये सोपी वाटर, ये नीचे देखिए पानी भी पड़ा हुआ है, ये ऊपर ऊपर का ये साफ़ हो गया है, ये बाकी ये डस्ट लगी हुई है। तो यही ऊपर ऊपर के हिस्सों में इसमें ढेर सारे कीड़े थे। तो ये जो ज़रूरी काम आपने निपटाने हैं तो ये आप अभी निपटा सकते हैं, तभी टाइम से फूल पाएंगे इनमें। चूँकि इस बार ये जो मेरा मेन जो टारगेट था काम पूरे करने का, कौन से करने, तो घर की साफ़ सफाइयों का था। और आ, फिर मैं काफ़ी टाइम तक यहाँ थी भी नहीं, तो अभी मैंने वो काम भी मैं कर रही हूँ साथ के साथ। और अभी आज आज मैंने ये वीडियो बनाया है Garden में, मैंने ये कल ये भी इतना Garden मैंने सेट किया है। तो ये दूसरे वाले वीडियो में भी मैंने दिखाया है। तो इतना मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि चलो ज़रूरी थोड़ी कि बहुत सारे प्लांट्स दिखने चाहिए, सेट होने चाहिए टाइम से, बाकी सब काम भी घर के बहुत ज़रूरी होते हैं। तो उनके साथ साथ ये सब किया है और अभी इनको पानी दिया है मैंने। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। और तैयार paudh का आपने क्या करना है और क्या ज़रूरी काम मैंने किए हैं, तो ये आप देख सकते हैं और आप इसी तरह से काम कर सकते हैं।